भारत वर्सेज ऑस्ट्रेलिया के बीच में चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला और अब तक जिस मैच के अंदर जैसे आपको बताया है कि ये खिलाड़ी फ्लॉप रहेगा वो खिलाड़ी फ्लॉप रहा है और जो खिलाड़ी आपको ट्रंप प्लेयर बताया वो ट्रंप रहा है। इस वीडियो के अंदर भी आपको बताया जाएगा कि कौन सा खिलाड़ी फ्लॉप रहेगा, कौन सा खिलाड़ी चलेगा और किस खिलाड़ी को हमें कैप्टन और वाइस कैप्टन करना है। असली Dream11 की प्रेडिक्शन होती है जो आपको इस वीडियो के अंदर दी जाएगी, जो आपको स्पष्ट बताया जाएगा कि ये खिलाड़ी चलेगा और ये खिलाड़ी फ्लॉप रहेगा। खिलाड़ी ने पिछले पाँच मैचों में क्या किया या पाँच साल में क्या किया है, ये क्रिकेट के आंकड़े होते हैं और क्रिकेट के आंकड़ों से फैंटेसी के ऊपर आप कभी भी नहीं जीत सकते। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा, क्योंकि पूरे यूट्यूब के ऊपर एकमात्र ऐसी वीडियो है जो आपको मेगा ग्रैंड लीग जिता सकती है। इस वीडियो के अंदर आपको सिर्फ चार ही ट्रंप खिलाड़ी दिए जाएंगे और वे चारों ट्रंप खिलाड़ी जो पहली रैंक पर टीम आएगी उस टीम के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। अब तक जो पिछली वीडियो थी उनके अंदर आपको सात ट्रंप खिलाड़ी दिए जाते थे और सात में से हमें चार रखने होते थे, लेकिन इस वीडियो के अंदर आपको मात्र चार ट्रंप खिलाड़ी दिए जाएंगे और वे चार ट्रंप खिलाड़ी ही आपको ग्रैंड लीग जिताने वाले हैं। सबसे पहले जितने भी सदस्य इस वीडियो को देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि पिछले तीन चार मैचों से हम देख रहे हैं कि आप सब्सक्राइब में काफ़ी कंजूसी कर रहे हैं। हमें आपसे कोई पैसा नहीं चाहिए, आपका साथ चाहिए, आपका प्यार चाहिए। आप जितना ज़्यादा प्यार देंगे उतना ज़्यादा आपको गहराई से हम जानकारी इकट्ठी करके और देंगे, जिसकी वजह से आप खुद टीम बनाकर ग्रैंड लीग जीतेंगे। तो आप ये समझ लीजिए कि ग्रैंड लीग जीतने के लिए आपका पहला कदम है इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने का। प्रत्येक वो सदस्य जो इस वीडियो को देख रहा है और जो इस मैच में ग्रैंड लीग जीतना चाहता है, सबसे पहला काम है चैनल को सब्सक्राइब करने का। दोस्तों आपको कोई नहीं बताएगा कि ये खिलाड़ी फ्लॉप रहेगा और ये खिलाड़ी चलेगा। तो आइए दोस्तों बात करते हैं कि इस मैच के अंदर कौन से खिलाड़ियों के सबसे ज़्यादा चांस है चलने के। अगर मैं विकेट की बात करूं, पिच कैसी है तो पिच बैलेंस पिच रहने वाली है। एवरेज स्कोर यहाँ पर डेढ़ सौ के आसपास का रहने वाला है और ये मैदान जो है वो रायपुर का है। इस मैच के अंदर दोनों टीमों की तरफ से आपको थोड़े बहुत बदलाव भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन प्लेइंग इलेवन के ऊपर आपको ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। टॉस होने के बाद में प्लेइंग इलेवन जो है Dream11 आपको खुद भी दे देगा। जोश फिलिप्स है जो इस मैच के अंदर आपको खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं और भारत की तरफ से श्रेयस अय्यर है जो इस मैच के अंदर आपको खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। अगर हम बात करें कि इस मैच के अंदर कौन से खिलाड़ियों के चलने की सबसे ज़्यादा उम्मीद है, कॉमन खिलाड़ियों की अगर मैं बात करूं तो पहला खिलाड़ी यशस्वी जायसवाल है, ऑलराउंडर के अंदर अक्षर पटेल है, गेंदबाजी के अंदर अगर मैं यहां से बात करूं तो एन एल्स है। तो ये तीन ऐसे खिलाड़ी हैं जो इस मैच के अंदर आप किसी भी कीमत में इन खिलाड़ियों को अपनी टीम से ड्रॉप नहीं कर सकते। इन तीन में से हो सकता है कोई एक खिलाड़ी आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन की पारी भी खेलकर दे सकता है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपको टीम बिल्कुल भी नहीं बनानी आती है, आप लॉस में है, प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, बनी बनाई हुई कंप्लीट टीम बिल्कुल फ्री लेना चाहते हैं, तो आप हमारे Telegram चैनल के ऊपर जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। उस लिंक के ऊपर क्लिक करके ही आपको इस Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन होना है। काफ़ी लोग गलती क्या करते हैं, Telegram पर जाते हैं, वहां पर सर्च करते हैं Fantasy loss cover, कोई भी चैनल दिखाई देता है और आप उस चैनल के ऊपर जुड़ जाते हैं। हमारे नाम से बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं। ओरिजिनल चैनल के ऊपर जुड़ने का एक ही रास्ता है और वो है कि जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है उसके ऊपर क्लिक करके ही आपको इस Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन होना है। टॉस होने के बाद में यहाँ पर आपको फाइनल पिच रिपोर्ट भी बताई जाएगी। ट्रंप खिलाड़ियों में से कोई खिलाड़ी नहीं खेलता है या किसी खिलाड़ी का सिलेक्शन परसेंटेज कम या ज़्यादा होता है तो वो भी आपको यहाँ पर बताया जाएगा। और कोशिश करेंगे कि इस मैच के अंदर आपको ग्रैंड लीग की टीम के कैप्टन और vice captain, final captain vice captain भी यहाँ पर आपको दिए जाएं। वैसे तो इस वीडियो के अंदर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन भी दिए जाएंगे, लेकिन फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन आपको इस Telegram चैनल के ऊपर भी हम देने वाले हैं, जो आपको स्पेशल मेगा ग्रैंड लीग यानी कि डेढ़ करोड़ रुपए जिताएंगे। तो सभी सदस्य जाइए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और अभी के अभी इस Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन हो जाइए। मेगा ग्रैंड लीग आप किस्मत से नहीं, सही जानकारी से जीतेंगे और सही जानकारी आपको इस Telegram चैनल के ऊपर हम देंगे। तो दोस्तों हमने जैसे ये तीन खिलाड़ी निकाले हैं, तीनों ही खिलाड़ी कॉमन प्लेयर हैं। कॉमन प्लेयर का मतलब ये होता है कि जिसका सिलेक्शन 40% से 100% के बीच होता है, वे खिलाड़ी कॉमन प्लेयर होते हैं। ट्रंप खिलाड़ी होते हैं 0% से लेकर 40% के आसपास वाले ट्रंप खिलाड़ी होते हैं। और जो पहली रैंक पर टीम आती है उस टीम के अंदर मिनिमम तीन से लेकर पांच आपको ट्रंप खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर रखने होते हैं। तो वे ट्रंप खिलाड़ी इस मैच के अंदर कौन से होंगे? ट्रंप का मतलब ये होता है कि लोग उन्हें अपनी टीम के अंदर नहीं लेते, लेकिन वही खिलाड़ी गेम पलटते और वही खिलाड़ी ग्रैंड लीग जिताते हैं। ट्रंप खिलाड़ी अगर हम गेंदबाजी से शुरुआत करें तो पहला के रिचर्डसन है और दूसरा खिलाड़ी टी सांगा है। ये दो खिलाड़ी हैं जो ट्रंप गेंदबाज रहेंगे। उसके बाद में फिर बात आती है बल्लेबाजी के अंदर, तो पहला खिलाड़ी रिंकू सिंह है जो आपके लिए एज ए ट्रंप प्लेयर की भूमिका निभा सकता है। तो इस टीम के अंदर आप यहां पर देखेंगे पहला रिंकू सिंह है, दूसरा टी सांगा है और तीसरा के रिचर्डसन है। ये तीन खिलाड़ी हैं इस मैच के अंदर आपके लिए ट्रंप प्लेयर की भूमिका निभा सकते हैं। पहली टीम के अंदर जैसे ये तीन ट्रंप खिलाड़ी आप रखेंगे और दूसरी टीम के अंदर चार और तीसरी टीम के अंदर आपको पांच ट्रंप खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर रखने हैं। तो चौथा और पांचवा खिलाड़ी कौन सा रहेगा ट्रंप, वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। और जैसे मैंने आपको बताया कि आपको Telegram चैनल के ऊपर जुड़ना बहुत जरूरी है। अभी दे, जैसे देखिए के रिचर्डसन का जो सिलेक्शन परसेंटेज है वो इकतालीस परसेंट है। तो फिलहाल हम इस खिलाड़ी को अपनी ट्रंप प्लेयर की लिस्ट के अंदर रख सकते हैं, लेकिन इसी खिलाड़ी का टॉस होने के बाद में, लाइनअप आने के बाद में अगर सिलेक्शन पैंतालीस परसेंट हो जाता है तो ये खिलाड़ी फिर अपनी टीम के अंदर हम एज ए कॉमन रखेंगे और फिर इसकी जगह पर कौन सा खिलाड़ी हमें एज ए ट्रंप प्लेयर रखना चाहिए, तो वो जानकारी आपको टॉस होने के बाद में Telegram चैनल के ऊपर दी जाएगी। इसलिए कहता हूं कि Telegram चैनल के ऊपर प्रत्येक सदस्य को जुड़ना बहुत जरूरी है। एकमात्र हमारा यूट्यूब और Telegram चैनल है जिनके सदस्य लगातार ग्रैंड लीग जीतते हैं, जिनके सबूत भी हमारे Telegram चैनल के ऊपर है। क्योंकि आपने देखा होगा कि बाकी के यूट्यूब वाले क्या करते हैं, गूगल से खिलाड़ियों का डाटा उठाते हैं, उनके हेड टू हेड रिकॉर्ड उठाते हैं और पिछले कई मैचों के रिकॉर्ड उठाते हैं, उसकी एक वीडियो बनाकर और आपको दे दी जाती है जिसका नाम दे दिया जाता है Dream11 की प्रेडिक्शन। जबकि वो Dream11 की प्रेडिक्शन नहीं होती, वे क्रिकेट के आंकड़े होते हैं और क्रिकेट के आंकड़ों से फैंटेसी के ऊपर आप नहीं जीत सकते। ऐसा कोई काम नहीं है जिसे आप चाहें उसे पूरा नहीं कर सके, लेकिन आप आज तक क्यों नहीं जीत पाए हैं? क्योंकि आपको सही जानकारी नहीं मिली है, इस वजह से आप ग्रैंड लीग नहीं जीत पाए हैं। और हम लगातार ऐसी प्रेडिक्शन करके आपको लगातार ग्रैंड लीग जिताते रहेंगे, आपसे कोई पैसा भी नहीं लेंगे, लेकिन आपको हमारा साथ देना होगा। प्रत्येक सदस्य को चैनल सब्सक्राइब जरूर करना होगा, क्योंकि जब हम आपको आत्मनिर्भर बनाने की कोशिश करते हैं तो बाकी के जितने भी लुटेरे हैं उन लुटेरों की दुकानें बंद होती है। इस वजह से कभी हमारे यूट्यूब चैनल डिलीट करवा रहे हैं ताकि ये आगे न बढ़ सके और आपको सही जानकारी न मिल सके। तो अगर आप चाहते हैं कि हम आपकी फ्री में इसी प्रकार से मदद करते रहें, इसी तरीके से आपको ग्रैंड लीग जिताते रहें, तो ज़्यादा से ज़्यादा हमें आपके साथ की ज़रूरत है। इसलिए कहता हूं कि प्रत्येक वो सदस्य जो इस वीडियो को देख रहा है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आपको ग्रैंड लीग जिताने की जिम्मेदारी मेरी है। अगर आप चैनल सब्सक्राइब करने की मेहनत नहीं कर सकते तो फिर मत कहना कि मैं ग्रैंड लीग नहीं जीत पाया। और जिन्होंने पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उनका मैं दिल से धन्यवाद करता हूं। तो अभी दोस्तों आप यहां पर देखेंगे कि टोटल आपके पास आठ खिलाड़ी हैं, जिनमें से तीन आपके पास कॉमन प्लेयर हैं और पांच आपके पास ट्रंप खिलाड़ी हैं। आपको किस तरीके से अपनी टीम के अंदर खिलाड़ी रखने हैं, सबसे पहले हमें जानना है यहाँ पर कॉमन प्लेयर। तो पहला यशस्वी जायसवाल है, उसके बाद में अक्षर पटेल है और एन एल्स है। ये तीन खिलाड़ी हैं जो आप इन तीन खिलाड़ियों को अपनी टीम के अंदर एज ए फिक्स भी रख सकते हैं। उसके बाद में फिर बारी आती है यहाँ पर ट्रंप खिलाड़ियों की। ट्रंप खिलाड़ी कौन से हैं? जोस फिलिप्स है, अगर ये खिलाड़ी खेलता है तो। उसके बाद रिंकू सिंह है, टिम डेविड है और के रिचर्डसन है और टी सांगा है। तो टोटल आपके पास पांच इस मैच के अंदर ट्रंप प्लेयर हैं। इन पांच में से एक टीम के अंदर तीन रखने हैं, दूसरी टीम के अंदर चार और तीसरी टीम के अंदर आपको पांच ट्रंप खिलाड़ी रखने होंगे। और सौ परसेंट इन्हीं पांच में से तीन से लेकर पांच खिलाड़ी जो पहले रैंक पर टीम आएगी उस टीम के अंदर आपको देखने को मिलने वाले हैं। बैलेंस पिच है और इसी बैलेंस पिच की वजह से ऑस्ट्रेलिया के दो गेंदबाज जो हैं, हम दोनों ट्रंप गेंदबाज अपनी टीम के अंदर रख सकते हैं। दोनों ड्रीम टीम के अंदर आपको देखने को मिल सकते हैं। और बाकी जैसे मैंने बताया कि इनमें से किसी खिलाड़ी का सिलेक्शन परसेंटेज कम या ज़्यादा होता है तो वो आपको Telegram चैनल के ऊपर बता दिया जाएगा, उसकी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। आइए दोस्तों कंप्लीट टीम बनाकर देखते हैं कि इस मैच के अंदर हम किस तरीके से अपनी कंप्लीट टीम बना सकते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें कि कौन से खिलाड़ी इस मैच के अंदर फ्लॉप रह सकते हैं तो वो चलिए हम यहाँ से जान लेते हैं कि इस मैच के अंदर फ्लॉप खिलाड़ी कौन से रहने वाले हैं। तो आप यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर पांच खिलाड़ी देख रहे हैं। ये पांच खिलाड़ी इस मैच के अंदर फ्लॉप रह सकते हैं। इन पांच में से तीन से लेकर पांच खिलाड़ी इस मैच के अंदर फ्लॉप रहने वाले हैं। तो इन पांच में से जैसे मान लीजिए कि पहली टीम के अंदर आपने तीन खिलाड़ी ड्रॉप कर दिए, उनकी जगह पर जो आपको तीन ट्रंप खिलाड़ी दिए थे उन तीन ट्रंप खिलाड़ियों को अपनी टीम के अंदर ऐड कर लिया। दूसरी टीम के अंदर आपको क्या करना है कि इन पांच में से कोई चार खिलाड़ी आपको ड्रॉप करके और चार ट्रंप खिलाड़ी आपको अपनी टीम के अंदर रखने हैं और तीसरी टीम के अंदर पांचों ड्रॉप करके और पांच ट्रंप खिलाड़ी आपको अपनी टीम के अंदर रखने हैं। अब आइए हम यहाँ पर फटाफट से अपनी एक टीम बनाकर देख लेते हैं। तो जैसे पहली ग्रैंड लीग की टीम हमारी कुछ इस तरीके से बनने वाली है। इस टीम के अंदर आपके पास चार ट्रंप खिलाड़ी हैं। अगर इस टीम के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, कौन सा खिलाड़ी कैप्टन रहेगा या कौन सा खिलाड़ी वाइस कैप्टन रहेगा, तो आप इस तरीके से कैप्टन वाइस कैप्टन का चयन कर सकते हैं। जैसे यशस्वी जायसवाल को आप अपनी टीम के अंदर एज ए कैप्टन ले सकते हैं और वाइस कैप्टन फिर आप हेड या डेविड में से किसी एक को आप इसके साथ वाइस कैप्टन कर सकते हैं या फिर आप इनका एक्सचेंज भी कर सकते हैं। इस टीम के अंदर अगर आप ऑस्ट्रेलिया के किसी बल्लेबाज को कैप्टन करना चाहते हैं तो हेड और डेविड इन दोनों को आप, दोनों में से किसी एक को आप कैप्टन कर सकते हैं और फिर के रिचर्डसन या फिर टी सांगा में से किसी एक को वाइस कैप्टन आप इसके साथ कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से रहने वाली है आपकी टीम नंबर एक। और दूसरी टीम के अंदर आपको क्या करना है कि हमें तीन ट्रंप खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर रखने हैं। तो तीन रखने हैं तो फिर एक ट्रंप खिलाड़ी को हम अपनी टीम से यहाँ से ड्रॉप करेंगे, जैसे टी सांगा को अपनी टीम से ड्रॉप कर दिया और अर्शदीप सिंह को अपनी टीम के अंदर हम स्थान दे देते हैं। अर्शदीप सिंह का यहाँ पर सिलेक्शन परसेंटेज 37 है, लेकिन लाइनअप आने के बाद में इसका सिलेक्शन जो है वो 40% से ज़्यादा हो जाएगा। तो ये खिलाड़ी कॉमन प्लेयर की सूची में आने वाला है। दूसरी टीम आपको कुछ इस तरीके से अपनी टीम बना लेनी है और तीसरी टीम के अंदर आपको क्या करना है, पांच ट्रंप खिलाड़ी आपको अपनी टीम के अंदर रखने होंगे। तो फिर यहाँ यहाँ से आप क्या करेंगे, रवि बिश्नोई को अपनी टीम से आप ड्रॉप कर देंगे और एन हिल्स की जगह बेन रूफ को आप अपनी टीम के अंदर स्थान दे देंगे। और यहाँ से फिर आप बल्लेबाजी के अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए जैसे एम वेड को ड्रॉप करके और जोस फिलिप्स को आप अपनी टीम के अंदर स्थान दे देंगे और फिर एक आप यहाँ पर सूर्य कुमार यादव को अपनी टीम के अंदर स्थान दे सकते हैं। तो तीसरी टीम आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पर बना लेनी है। अगर आपको लगता है कि जोस फिलिप्स ऊपर बैटिंग करने के लिए आएगा तो इस खिलाड़ी को आप अपनी टीम के अंदर एज ए कैप्टन ले सकते हैं और वाइस कैप्टन यशस्वी जायसवाल या फिर ईशांत किशन में से किसी एक को आप वाइस कैप्टन कर सकते हैं इस मैच के अंदर। और एक सबसे जरूरी बात यह है कि आपको 20 टीम बनाने की गलती नहीं करनी है, मैक्सिमम 5 से 6 टीम ही आपको बनानी है। जैसे हमने यहाँ पर ये टीम बना ली है, अब इसके जो अगली टीम आप बनाएंगे उस टीम के अंदर आपको 2 से 3 खिलाड़ी परिवर्तन करके और आपको अपनी सेकंड टीम जो है वो बना लेनी है। ऐसा नहीं है कि इस टीम से आपने 5 से 6 खिलाड़ी परिवर्तन कर दिए और फिर आप दूसरी टीम बनाएंगे। अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर आप नहीं जीत पाएंगे। मैक्सिमम एक टीम से दूसरी टीम बनाते वक्त 2 से 3 खिलाड़ियों का परिवर्तन ही आपको करना होता है अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हैं तो। और ज़्यादा टीम आपको इसलिए नहीं बनानी है क्योंकि जीतने के लिए आप सबको पता है कि एक टीम काफ़ी होती है, लेकिन टीम का कॉम्बिनेशन अच्छा बनाने के लिए 4 से 5 या 6 टीम बनाने की आपको ज़रूरत पड़ती है। तो जितनी कम टीम बनाओगे उतने ज़्यादा आपके चांस बनेंगे ग्रैंड लीग जीतने के। मान लीजिए कि आप 20 टीम यहाँ पर Dream11 के ऊपर बना देते हैं, तो जब आप 20 टीम बनाओगे तो आपको खुद को पता नहीं चलेगा कि मैंने कौन सा खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर ले लिया और कौन सा खिलाड़ी अपनी टीम से मैंने ड्रॉप कर दिया है। तो इसलिए कहता हूँ कि मैक्सिमम 6 टीम बनाइए, लेकिन कॉम्बिनेशन अच्छा बनाइए। कैसे बनेगा कॉम्बिनेशन वो जैसे मैंने आपको बता दिया है कि एक टीम के अंदर आपको 3 ट्रम्प प्लेयर रखने हैं, दूसरी में 4 और तीसरी टीम के अंदर 5 ट्रम्प खिलाड़ी आपको रखने हैं। बाकी टॉस होने के बाद में Telegram चैनल के ऊपर भी आपको इस मैच से संबंधित और Dream11 से संबंधित बहुत जानकारी मिलने वाली है, तो Telegram चैनल के ऊपर आपको जरूर जुड़ना है। और साथ ही इस मैच के अंदर आपके लिए 1 लाख रुपए का फ्री गिव भी है। इस गिव के अंदर आपको अपनी टीम बनाकर जरूर लगाना है। इस गिव में पार्टिसिपेट करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पर लिंक दिया हुआ VISION11 का, उस लिंक पर क्लिक करके आपको सबसे पहले डाउनलोड करना है VISION11। डाउनलोड करने के बाद में आपको रेफरल कोड जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं REALFLC, ये रेफरल कोड डालकर अपना अकाउंट बना लेना है।
जिससे आपको पाँच सौ रुपये का वेलकम बोनस मिलेगा और फर्स्ट टाइम डिपॉजिट पर आपको हंड्रेड परसेंट बोनस मिलेगा। उसके बाद में आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जीरो एंट्री है और एक लाख रुपए का फ्री गिव वे है और ये गिव वे कॉन्टेस्ट जो है बहुत जल्दी फुल होने वाला है, इसलिए अभी के अभी इस गिव वे के अंदर आपको अपनी टीम बनाकर लगा देना है। जीरो एंट्री है तो ये गिव वे आपको मिस नहीं करना है। प्रत्येक उस सदस्य को यहाँ पर अपनी टीम बनाकर लगाना है जो टीम बनाना सीखना चाहता है, क्योंकि यहाँ पर जीरो एंट्री है और जब आपके पास कुछ खोने के लिए नहीं होता है तो आपका दिमाग बहुत अच्छे से काम करता है और जब अच्छे से काम करेगा तो इस गिव वे के अंदर आपकी बहुत अच्छी रैंक आएगी और फ्री में यहाँ पर आपको कुछ न कुछ जब जीतने को मिलेगा तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और वही कॉन्फिडेंस आपको Dream11 के ऊपर डेढ़ करोड़ जिताने वाला है। और अगर आपको कम कंपटीशन वाली ग्रैंड लीग चाहिए तो VISION11 की ग्रैंड लीग के अंदर भी आप अपनी टीम बनाकर लगा सकते हैं। यहाँ पर अगर आपके नौ से दस खिलाड़ी अच्छी परफॉर्मेंस कर लेते हैं तो भी आपकी टीम यहाँ पर पहली रैंक पर आ सकती है और आप यहाँ से पंद्रह लाख रुपए जीत सकते हैं। लेकिन जिनके पास पैसे नहीं है उनके लिए जीरो एंट्री और एक लाख रुपए का ये गिव वे है। इस गिव वे में अपनी टीम बनाकर अभी के अभी लगा दीजिएगा। तो ये थी छोटी सी जानकारी, उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। Thank you very much.